दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके व्हाट्सएप पर किसी का भी Status show नहीं हो रहा है तो आप अपने व्हाट्सएप पर किसी का भी Status कैसे देख पाएंगे। जैसे कि हम यहाँ पर दिखाते हैं, हम यहाँ पर चैट पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास बहुत सारे यहाँ पर फ्रेंड हैं और हम अपने Status पर क्लिक करते हैं तो हमारे फ्रेंड के किसी का भी यहाँ पर Status show नहीं हो रहा है। तो अपने व्हाट्सएप के अंदर इस प्रॉब्लम को कैसे आप फिक्स करेंगे, कैसे आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, तो यही आपको इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि आखिरकार आपके फ्रेंड का WhatsApp Status आपको देखने को क्यों नहीं मिलता है। तो इसके कुछ रीजन होते हैं, जैसे कि सबसे पहला रीजन होता है, अगर आपका फ्रेंड आपका मोबाइल नंबर अपने कॉन्टैक्ट में सेव नहीं करेगा तो आप अपने फ्रेंड का Status नहीं देख पाएंगे। ये एक पहला रीजन होता है। उसके बाद अगर आपका फ्रेंड आपको ब्लॉक करके रखा होगा तो उसका भी अपना Status आप नहीं देख पाएंगे। उसके बाद अगर आपका फ्रेंड अपने Status पर प्राइवेसी लगा देता है, यानी कि आपको नहीं दिखाना चाहता है, आपके लिए अपना Status छुपा देता है, तो भी आप अपना Status अपने फ्रेंड का अपने व्हाट्सएप पर नहीं देख पाएंगे। जैसे प्राइवेसी कैसे लगाते हैं, अपने व्हाट्सएप पर जाएंगे, Status पर जाएंगे और आपके फ्रेंड ने अपने थ्री डॉट पर क्लिक करके Status प्राइवेसी पर क्लिक किया होगा और यहाँ से उसने अपने चूज़ किए होंगे कि अपना Status किसे दिखाना चाहते हैं, तो उसने इस पर क्लिक किया होगा और यहाँ से उसने चूज़ किया होगा और यहाँ पर आपका नाम उसने सेलेक्ट नहीं किया होगा तो आप उसका Status नहीं देख पाएंगे। अगर आपके पास ये कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है और आपका सारा काम सही है, फिर भी आपका Status यहाँ पर शो नहीं हो रहा है आपके फ्रेंड का, तो यहाँ पर आपको एक बार ये चेकआउट कर लेना है। यहाँ पर देखने को मिलता है म्यूटेड अपडेट, यानी कि अगर आपने गलती से अपने फ्रेंड का Status अगर आपने म्यूट कर दिया होगा तो भी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मिल जाएगा म्यूटेड अपडेट्स, आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सारे Status शो हो जाएंगे। जिन Status को आपने म्यूट किया होगा, अगर गलती से किया है तो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, अगर आपने करके दिया करके रखा है तो वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। म्यूटेड Status को अनम्यूट कैसे करते हैं, तो उस पर आपको लॉन्ग प्रेस करना होता है। यहाँ से आप अपने सारे Status अनम्यूट कर पाएंगे। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस ये Status यहाँ से अनम्यूट हो चुका है। अगर आपका यहाँ पर कोई भी देखने को नहीं मिल रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। अब यहाँ से आपको बैक आना है, अपने व्हाट्सएप पर आपको लॉन्ग प्रेस दबाना है। यहाँ पर मिल जाएगा ऐप इन्फो, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा स्टोरेज, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा क्लियर डेटा, आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लियर कर देंगे। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपका व्हाट्सएप पूरी तरीके से यहाँ पर पूरी तरीके से यानी कि नया हो चुका है, आपका अकाउंट यहाँ से हट चुका है। अब यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद अपना व्हाट्सएप आप यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू करेंगे। इतना काम करने के बाद यहाँ पर अपना व्हाट्सअप नंबर डालेंगे और यहाँ से आप नेक्स्ट करेंगे।
जैसे अपना यहाँ पर ओटीपी फिलअप कर देंगे, उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा, यहाँ पर कंटिन्यू कर देना है। यहाँ पर आ जाएगा अलाउ कर देना है। जब आप यहाँ से अलाउ कर देंगे उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नेम फिलअप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा लुकिंग रीस्टोर बैकअप, अगर आपने बैकअप लिया होगा तो यहाँ पर रीस्टोर पर क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पर रीस्टोर पर क्लिक करेंगे और हमारा जो बैकअप है सारे चैट का वो यहाँ पर अभी इंस्टॉल हो जाएगा, यहाँ पर आपका रीस्टोर हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यहाँ पर रीस्टोर हो चुका है। थोड़ा सा और यहाँ पर समय लगेगा और आपके सारे के सारे मैसेज भी रीस्टोर हो जाएंगे और नेक्स्ट कर देंगे और यहाँ पर आ जाएगा ओके, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर अपना नेम डाल देना है, जो भी आपका नेम हो, जैसे हम यहाँ पर डाल देते हैं अपना नेम। और उसके बाद आपको यहाँ पर करना क्या है, आप नेक्स्ट कर देना है। जब आप यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना है, आपका व्हाट्सएप पूरी तरीके से यहाँ पर ओपन हो जाएगा और आपका सारा प्रॉब्लम यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। यहाँ पर आ जाएगा Status, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सारे के सारे आपके friend ka status यहाँ पर शो हो जाएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे एक या दो मिनट के बाद तो कुछ इस तरीके से अपना सारा का सारा Status आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।